हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HansRaj स्टडी मटेरियल में। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य। उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य कौन कौन से हैं, उन सब के बारे में आज हम यहाँ देखने वाले हैं। तो अगर आप भी हमारी डेली क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि क्लासेज के नोटिफिकेशन आपके पास टाइम से पहुँचते रहे। चलिए देखते हैं क्या है उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य। इसमें हमने सबसे पहले लिया है खयाल नृत्य। ये नृत्य कहाँ मनाया जा, कहाँ आयोजित किया जाता है, कहाँ किया जाता है, तो वो है बुंदेलखंड के क्षेत्र में। खयाल नृत्य बुंदेलखंड क्षेत्र में किया जाता है और कब किया जाता है? पुत्र के जन्म के उत्सव पर। जब पुत्र का जन्म होता है तो उसके उत्सव पर ख्याल नृत्य किया जाता है। और इस नृत्य में रंगीन कागज़ों तथा बांसों की सहायता से मंदिर को बनाकर उसे सिर पर रखकर नृत्य किया जाता है। तो ख्याल नृत्य कहाँ किया जाता है? बुंदेलखंड क्षेत्र में। <clears throat> और कब किया जाता है? पुत्र के जन्म के उत्सव पर। नेक्स्ट है रास नृत्य। ये कहाँ किया जाता है? ये ब्रज के क्षेत्र में किया जाता है और रासलीला के दौरान इस नृत्य को किया जाता है। नेक्स्ट नृत्य है झूला नृत्य। ये भी ब्रज के क्षेत्र में ही किया जाता है और कब आयोजित किया जाता है? इसे सावन महीने में आयोजित किया जाता है और इस नृत्य को मंदिरों में भी किया जाता है। नेक्स्ट नृत्य है मयूर नृत्य। इसे भी ब्रज के क्षेत्र में किया जाता है और मयूर नृत्य के दौरान इस नृत्य में मोर के पंख से बने वस्त्रों को धारण किया जाता है। तो जो नृत्य करने वाले होते हैं वे मोर पंखों से बने हुए कपड़ों को धारण करके इस नृत्य को करते हैं। नेक्स्ट है धोबिया नृत्य। ये कहाँ किया जाता है? ये किया जाता है पूर्वी यूपी में। और किस समय ये किया जाता है? देखिए, इस नृत्य को विवाह और संतान की उत-, उत्पत्ति पर पूर्वांचल में किया जाता है धोबी समुदाय द्वारा। इस नृत्य में धोबी और गधे से संबंध, गधे के संबंधों की जानकारी प्राप्त होती है। तो धोबी और गधे के द्वारा इसमें नृत्य किया जाता है। एक व्यक्ति धोबी का, इसमें एक व्यक्ति, एक नर्तक धोबी होता है और दूसरा नर्तक उसका गधा बनता है और ये दोनों मिलकर ही इस नृत्य को करते हैं। नेक्स्ट है, देखिए इसमें धोबिया नृत्य में एक और बात है कि इसे केवल पुरुष नर्तक ही इसमें भाग लेते हैं। नेक्स्ट है चरकुला नृत्य। चरकुला नृत्य कहाँ किया जाता है? ये ब्रज क्षेत्र में ही किया जाता है। और ब्रज क्षेत्र में इसे कब आयोजित किया जाता है? इसे होली के अवसर पर आयोजित किया जाता है। और इसमें 108 दीपों का चरकुला अर्थात होता है पिंजरा। चरकुला का अर्थ होता है पिंजरा।
तो 108 दीपों से एक पिंजरा बनाया जाता है और उसे सिर पर रखकर महिलाएँ नृत्य करती है। नेक्स्ट है घड़ा नृत्य। ये कहाँ किया जाता है? इसे भी ब्रज के क्षेत्र में किया जाता है। और इस नृत्य में बैलगाड़ी या फिर रथ के पहिए पर अनेक घड़े रखे जाते हैं और उसे सिर पर रखकर तब नृत्य किया जाता है। तो एक पहिए को, रथ के पहिए को या फिर बैलगाड़ी के पहिए को सिर पर रखते हैं और उस पहिए के ऊपर रखे जाते हैं घड़े और तब ये नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट है कट घोड़वा नृत्य। कट घोड़वा नृत्य ये कहाँ किया जाता है? ये पूर्वी यूपी में किया जाता है। इसमें क्या होता है, इस नृत्य में एक नर्तक अन्य नर्तकों के घेरे के अंदर कृत्रिम घोड़ी पर बैठकर नृत्य करता है। नेक्स्ट है जोगिनी नृत्य। ये कहाँ किया जाता है? अवध के क्षेत्र में। तो जोगिनी नृत्य अवध के क्षेत्र में किया जाता है और कब किया जाता है? इसे रामनवमी के त्योहार पर किया जाता है। इसमें कोई साधु या फिर कोई पुरुष महिला का रूप धारण करके तब नृत्य करता है। नेक्स्ट है धीवर नृत्य। धीवर नृत्य भी पूर्वी यूपी के क्षेत्र में किया जाता है और इसे कहार जाति के लोगों द्वारा किसी शुभ अवसर पर किया जाता है। नेक्स्ट नृत्य है सोरा नृत्य। सोरा नृत्य इसे सैरा नृत्य भी कहा जाता है और ये बुंदेलखंड के क्षेत्र में किया जाता है। किसानों के द्वारा जब वे अपने फसल को काटते हैं तो उसके समय अपने आनंद को, अपने हर्ष को प्रकट करने के लिए इस नृत्य को किया जाता है। नेक्स्ट है कर्मा नृत्य। कर्मा नृत्य को शीला नृत्य भी कहा जाता है। कर्मा और शीला नृत्य ये दोनों, ये कहाँ मनाया जाता है? सोनभद्र और मिर्जापुर में। और सोनभद्र और मिर्जापुर में खरवार आदिवासी लोगों द्वारा ये नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट है पासी नृत्य। पासी नृत्य कहाँ किया जाता है? ये भी पूर्वी यूपी में और अवध के क्षेत्र में किया जाता है। पासी समाज के जो लोग हैं उनके द्वारा ये नृत्य किया जाता है। और इस नृत्य में सात अलग अलग मुद्राओं की एक गति तथा एक ही लय में युद्ध की तरह नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट है घोड़ा नृत्य। घोड़ा नृत्य कहाँ किया जाता है? ये बुंदेलखंड क्षेत्र में किया जाता है और इसे किसी शुभ अवसर पर बाजों की धुन पर घोड़ों द्वारा करवाया जाता है। तो ये किसके द्वारा किया जाता है? इसे घोड़ों के द्वारा करवाया जाता है। बाजों की धुन पर उन्हें नृत्य किया, करवाया जाता है। नेक्स्ट है धुरिया नृत्य। ये कहाँ होता है? ये भी बुंदेलखंड क्षेत्र में होता है और किसी मांग, बुंदेलखंड क्षेत्र में इसे प्रजापति अर्थात कुम्हार लोगों द्वारा इस नृत्य को किया जाता है। इस नृत्य में जो व्यक्ति होते हैं नृत्य करने वाले, वे स्त्री का वेश धारण करके, स्त्री का रूप धारण करके तब नृत्य करते हैं।
नेक्स्ट है छोलिया नृत्य। ये कहाँ किया जाता है? देखिए, इसे भी, इसे यूपी के जो राजपूत है, राजपूत समाज द्वारा किया जाता है और ये एक विवाहोत्सव नृत्य है। इसे विवाह के उत्सव पर किया जाता है और इस नृत्य को करते समय एक हाथ में तलवार रखते हैं और दूसरे हाथ में ढाल को लेकर तब नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट है छपेली नृत्य। ये छपेली नृत्य कहाँ किया जाता है? देखिए, ये उत्तरी यूपी में किया जाता है। जो उत्तराखंड से लगे हुए क्षेत्र है उनमें किया जाता है, क्योंकि मुख्य रूप से उत्तराखंड में मनाया जाता है, मुत्रा उत्तराखंड और हिमाचल के क्षेत्र में, क्योंकि उत्तराखंड भी पहले यूपी का ही हिस्सा था, तो जो उत्तराखंड से लगे हुए भाग है उनमें ही किया जाता है छपेली नृत्य। इस नृत्य में एक हाथ में रुमाल और दूसरे हाथ में दर्पण अर्थात शीशा को लेकर नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट है नटवरी नृत्य। नटवरी नृत्य कहाँ किया जाता है? ये भी पूर्वी यूपी में किया जाता है और किसके द्वारा? इसे अहीरों द्वारा किया जाता है। इस नृत्य में गीत और नक्कारे के सुरों पर नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट है देवी नृत्य। देवी नृत्य भी बुंदेलखंड क्षेत्र में किया जाता है। इस नृत्य में जो नृत्य करने वाली होती है, नर्तक देवी का रूप धारण करके अन्य नर्तकों के सामने खड़ा होना, खड़ा रहता है और बाकी के जो नृत्य करने वाले होते हैं वे उसके सामने नृत्य करते हैं। तो एक मुख्य रूप से एक व्यक्ति को देवी के रूप में वहाँ खड़ा कर दिया जाता है और बाकी व्यक्ति नृत्य करने वाले जो होते हैं उसके सामने नृत्य करते हैं। नेक्स्ट है राई नृत्य। ये भी बुंदेलखंड क्षेत्र में किया जाता है। देखिए, मुख्य रूप से जितने भी लोक नृत्य है वो बुंदेलखंड क्षेत्र के या फिर पूर्वी यूपी के क्षेत्र में किए जाते हैं। तो राई नृत्य ये भी बुंदेलखंड क्षेत्र में महिलाओं द्वारा किया जाता है और कब किया जाता है? इस नृत्य को वसंतोत्सव के और श्री कृष्ण जन्माष्टमी के उत्सव पर, अवसरों पर किया जाता है। इसे भी मयूर की भांति किया जाता है। पहले भी हम मयूर नृत्य के बारे में पढ़ चुके हैं। तो इसमें मयूर की भांति नृत्य किया जाता है, इसलिए इस नृत्य को भी मयूर नृत्य कहा जाता है। नेक्स्ट है दीप नृत्य। ये दीप नृत्य कहाँ किया जाता है? इसे बुंदेलखंड क्षेत्र में अहीरों द्वारा किया जाता है और इस नृत्य में बहुत सारे दीपों को जलाकर किसी घड़े, कलश या थाली में रखकर उसके बाद उन सबको सिर पर रखकर तब नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट है पाई डंडा नृत्य। पाई डंडा नृत्य ये भी बुंदेलखंड क्षेत्र में ही किया जाता है। जो बुंदेलखंड के अहीर है उनके द्वारा किया जाता है। यह नृत्य गुजरात में जो दांडिया किया जाता है, डांडिया नृत्य, उसी के समान ये एक नृत्य है जो यूपी के बुंदेलखंड क्षेत्र में किया जाता है।
नेक्स्ट है कानरा नृत्य। कानरा नृत्य ये बुंदेलखंड के क्षेत्र में ही किया जाता है और इसे बुंदेलखंड के धोबी समाज द्वारा किया जाता है। स्त्री पुरुषों द्वारा दोनों ही इसमें नृत्य करते हैं किसी विवाह के उत्सव पर। नेक्स्ट है कार्तिक नृत्य। ये भी बुंदेलखंड क्षेत्र में ही किया जाता है और कार्तिक के से ही आप समझ गए होंगे, अर्थात ये कार्तिक माह में किया जाता है और इसमें नृत्य करने वाले कृष्ण तथा गोपी बनकर तब नृत्य करते हैं। नेक्स्ट है कलाबाजी नृत्य। ये अवध क्षेत्र में किया जाता है और इस नृत्य में मोर बाजा लेकर कच्ची घोड़ी पर बैठकर तब नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट है फरुहाई नृत्य। ये कहाँ होता है? फरुहाई नृत्य अवध और पूर्वी यूपी क्षेत्र में किया जाता है। इसे भी अहीर समाज द्वारा किया जाता है और इस नृत्य में लाठी डंडों के साथ पैर व कमर में घुंघरू बांधकर डफली और अन्य वाद्य यंत्रों की धुन पर तब नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट है बरेंडी नृत्य। ये ब्रज के क्षेत्र में किया जाता है और इस नृत्य को कब किया जाता है? देखिए, होली के समय जो लठमार होली खेली जाती है उस समय दीप या फिर बुंदेलखंड क्षेत्र में दीपावली के अवसर पर कई दिनों तक ढोल नगाड़े की तान पर इस नृत्य को किया जाता है। तो बरेंडी नृत्य ब्रज में कहाँ कब होता है? लठमार होली जो खेली जाती है तब। तो जब ब्रज क्षेत्र में तो इसे लठमार होली के रूप में खेला जाता है, लेकिन बुंदेलखंड में ये स्पेशली मनाया जाता है, ब्रेंडी के नाम से जाना जाता है बुंदेलखंड क्षेत्र में। तो बुंदेलखंड क्षेत्र में इसे दीपावली के अवसर पर खेला जाता है और इसमें क्या होता है, ढोल नगाड़े की तान पर आकर्षक वेशभूषा पहनकर लठैत एक दूसरे पर वार करते हैं डंडों से। नेक्स्ट है ठड़िया नृत्य। ठड़िया नृत्य ये सोनभद्र में मनाया जाता है और कब मनाया जाता है? इसे संतान की कामना पूरी होने पर इस नृत्य को किया जाता है और ये नृत्य सरस्वती के चरणों में समर्पित होकर तब किया जाता है। नेक्स्ट है चोलर नृत्य। ये नृत्य मिर्जापुर और सोनभद्र में मनाया जाता है, किया जाता है और इसे कब किया जाता है? अच्छी, ये नृत्य अच्छी वर्षा और अच्छी फसल के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है डर कहरी नृत्य। ये भी सोनभद्र में किया जाता है। सोनभद्र की ज़िले की जो जनजाति है उनके द्वारा किया जाता है और इस नृत्य में जानवरों के सींग लगे वाद्य यंत्र बजाकर तब नृत्य किया जाता है।
नेक्स्ट है नटुआ नृत्य। नटुआ नृत्य कहाँ होता है? ये पूर्वी यूपी में किया जाता है। और इस नृत्य में लड़कों के जिस घर में विवाह होता है, लड़के का विवाह जिस घर में हो रहा है, उन घरों में जब बारात निकल जाती है, बारात चली जाती है, तो घर पर रहने वाली महिलाओं द्वारा पुरुषों का वेश धारण करके तब इस नृत्य को किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ प्रमुख लोक नृत्य जो यूपी से संबंधित थे। यूपी में जो जो प्रमुख लोक नृत्य किए जाते हैं वो सब हमने यहाँ देखे। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।